Hey guys, welcome back in YouTube channel Niku Choudhary vlogs. आज बात करें हैं वायरल शादी वाले भैया की, यानी कि हमारे प्यारे दुलारे न्यारे, जो कि न्यारे इसलिए बन गए हैं क्योंकि भाई साहब ने शादी क्या की, रील शादी की है। मतलब इन्होंने अपनी शादी में इतनी रील बनाई है, रील इतनी रील बनाई है कि भैया की शादी रील नाम से ही फेमस हो गई है। जी हाँ, none other than Raju vlogs के बारे में। तो राजू व्लॉग्स के बारे में थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं, बैक में जाते हैं। नहीं नहीं नहीं, ज़्यादा पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। इनके जो वीडियो की जब शुरुआत हुई थी, यानी कि इनके व्लॉग्स की शुरुआत थी, नॉर्मल वीडियोज़ ये बना रहे थे नाच गा के कूद फांद के। उसी बीच में इनकी एक वीडियो आई जिसमें इन्होंने अजीब सा जो टाइटल लिखा हुआ था और उसमें बोला हुआ था कि भाई इनकी बहन के साथ में इनके गांव वालों ने कुछ बदतमीजी की है, कास्ट वगैरह के लिए भी इन्होंने बहुत कुछ बोला था। मतलब वो वीडियो आपने नहीं देखी तो इनके चैनल पर वो पड़ी हुई है, उस पर शायद सबसे ज़्यादा व्यू है। तो उस वीडियो से ये लोगों की नज़रों में आए, पहले थे लेकिन उस वीडियो से ज़्यादा आए। वहाँ पर इनकी फैमिली ने गुहार लगाई थी कि इनकी फैमिली को ख़तरा है, इनकी सिक्योरिटी को ख़तरा है, बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बताई थी। बेसिकली हो ये रहा था कि इनके गांव वाले को इनका ये बिहेवियर यानी कि इनका नाच कूद पसंद नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से वो लोग ऑब्जेक्शन कर रहे थे और इनके साथ में कुछ बदतमीजी की थी, जिससे रिलेटेड इन्होंने वीडियोस बनाई थी। हालांकि उससे रिलेटेड शायद इन्होंने रिपोर्ट वगैरह भी करवाई थी, बट कुछ हुआ नहीं और फिर ये मामला दब गया। अब फिर भी भैया अपने बेबाक वीडियोस बनाते रहे और अब जाकर ये इंसान इतना ज़्यादा, मतलब उसके बाद फेमस तो होना शुरू हो ही गया था, लेकिन अब इन्होंने कंटेंट के नाम पे कर ली है शादी। जी हाँ, अपनी एक नॉर्मल शादी को इन्होंने बना दिया है कंटेंट वाली शादी। उसका रीज़न ये है कि भैया ने शायद जब लड़की देखने गए थे उस वक्त कहा था लड़की को रील बनानी आती है, यानी कि इनकी जो बीवी है उसको खाना बनाना तो नहीं आता ज़्यादा। अब मैं बता देती हूँ, खाना बनाना मतलब आज की उन्होंने मैंने व्लॉग देखा तो उनमें उनमें वो खाना बना रही थी और वो ये कह रहे थे कि मतलब इसको खाना बनाना ज़्यादा नहीं आता। आज का नहीं, मतलब वो तीन चार दिन पहले का शायद ब्लॉग था कि खाना बनाना मतलब धूप में खाना बनाने में इसको दिक्कत होती है। तो दीदी जी को ज़्यादा काम नहीं आता, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आजकल की लड़कियां नहीं करती, धीरे धीरे सीख लेगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दीदी रील बिल्कुल परफेक्ट बनाती है, एक्टिंग बिल्कुल अच्छी करती है, डांस भी अच्छा करती है, सब कुछ परफेक्ट है। तो शायद ऐसा ही लग रहा है कि भैया जी जब गए थे देखने के लिए दीदी जी को, तो भैया जी ने यही बात पूछी होगी कि क्या दीदी जी को रील बनानी आती है, क्या मेरे साथ वीडियो बना सकती हो, क्या कंफर्टेबल हो कैमरे पे? तो कहा हाँ हाँ हाँ, तो फिर ठीक है, कबूल है कबूल है कबूल है, और हो गई शादी की तैयारियाँ। तो मंदिर में जाकर एक सिंपल से तरीके से भैया ने शादी तो की, लेकिन उस शादी के नाम पे भैया ने भैया इतना कंटेंट छापा, रील पे रील, रील पे रील। और इतना ही नहीं, भैया ने अपने लिए कंटेंट नहीं छापा, भैया ने दे दिया हम जैसे reaction वालों को और रोस्ट वालों को चैन ये कंटेंट। तो भैया इनके लिए इतनी roast video बनी, जो भैया की फेमस शादी थी वो और ज़्यादा फेमस हो गई। यानी कि भैया आप फेमस पे फेमस हुए जा रहे हैं, लोगों को इनकी जान पहचान पूरी बढ़िया तरह। अरे वही रील वाली शादी, अरे वही रील वाली शादी। इतना ही नहीं, भैया ने सुहागरात तक की वीडियो बना के रही। हम्म, तो भैया क्या पारस बनना चाह रहे हो क्या? हम्म, याद है ना उनकी शादी का क्या हुआ है? तो ज़्यादा पारस मत बनो, ऐसी ऐसी वीडियो मत डाला करो। तो भैया अभी फ़िलहाल भैया ने सब चीज़ें, भाई बीवी को शादी के दो दिन बाद प्रेगनेंसी की भी न्यूज़ कर दी। भाई साहब, अब आप देखना इनके घर में जल्दी खुशखबरी आने वाली है और फिर ये नौ के नौ महीने प्रेगनेंसी की जो न्यूज़ है उसको छापेंगे। क्योंकि जो इनके हालात है वो दिख गए ना, वो कहते हैं ना पूत के पालने पा, नहीं, पूत के पैर पालने में दिख जाता है समथिंग ऐसे। तो वो चीज़ दिख गई है कि दो दिन बाद ही भैया सिर्फ़ प्रेगनेंसी की न्यूज़ डिक्लेयर कर रहे थे, हालाँकि उसमें ऐसा कुछ नहीं था। इसके बाद में आते हैं उनके अब हनीमून के लिए। मम्मी के मना करने के बाद मम्मी को समझा के मम्मी कंटेंट कंटेंट छापेंगे, जितना हम गोवा में घूमेंगे उससे ज़्यादा तो हम कमा लेंगे, जाने दो। मम्मी ने कहा ठीक है बेटा जाओ। तो फाइनली भैया पहुंच गए हैं गोवा के अपने हनीमून के लिए। तो हनीमून पर दिखने वाला है आपको भर भर के कंटेंट। भैया आपको अगर हंसी वाले ब्लॉग देखने हैं ना तो इनके देख लो, मतलब हंसी आपको खूब मिलेगी। नहीं नहीं ये हंसते हुए नहीं मिलेंगे, लेकिन आप आप देख सकते हो उसमें कि एक निब्बा निब्बी किस तरीके से चले जा रहे चले जा रहे, ऐसा ही लग रहा है भैया की हरकतों से। पापा इनके काम करते हुए दिखाई देते, पापा ये ला दो, पापा वो ला दो, और भैया सिर्फ मोबाइल लेके दूसरों के आंखों में घुसे रहते हैं, ये कर दिया वो कर दिया। खैर फैमिली से चल रही है, अच्छा कमा रही है, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया है भाई साहब पूरी मेहनत कर रहे हैं। और हम तो कहते हैं भैया आप पूरे आगे बढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया काम आप कर रहे हो, मस्त है। मतलब कि गंदगी फैलाने से तो अच्छा है भाई रील फैलाओ अपनी, जितनी हो सके उतनी फैला दो। उसके बाद आते हैं बात भैया की शादी को। अब कुछ लोगों ने कह दिया है कि फेक है, क्योंकि भैया ने अपनी भाभी, अपनी भाभी ने मतलब हमारी भाभी के मांग में भर दिया है गुलाबी सिंदूर। अब लोग कहने लगे भाई ये तो फेक है। कुछ लोगों ने रिएक्ट भी किया, क्योंकि हमने आज तक किस कलर का सिंदूर देखा है, ऑरेंज कलर का सिंदूर देखा है, रेड कलर का, पिंक कलर का थोड़ा सा अजीब लगा यार पिंक कलर का सिंदूर। लेकिन जब हमने अपने दोस्त से पूछा तो दोस्त ने बताया नहीं, यहाँ पर बिहार में रिवाज होता है कि कई जगहों पर बिहार में भी अलग-अलग तरीके के कलर के सिंदूर यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि ऑरेंज यूज़ किया जाता है, पिंक, लाइट पिंक, इस तरीके से अलग-अलग तरह के सिंदूर यूज़ किए जाते हैं। और पिंक सिंदूर बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है इस टाइम पर। तो वो वहाँ पर जो पिंक सिंदूर भरा गया है तो वो सच में ही भैया शादी का हुई है, रियल वाली शादी है। मंदिर में जाके अब लोगों को कुछ इसलिए भी लग रहा है भाई छोटी सी शादी कर दी मंदिर में, ऊपर से पिंक कलर का सिंदूर भर दिया, ऊपर से रील पे रील, रील पे रील, रील पे रील, तो कहीं ये फेक ना हो, है ना। तो नहीं भाई ऐसा नहीं है, भैया ने रियल शादी किया और भैया ने अपनी इसकी सफाई भी दे दी, और जो सफाई दी है वो बिल्कुल सही दी है। उनकी मम्मी ने भी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया। और आपको मैं बता दूं कि उनके कमेंट सेक्शन में भी लोग उनको सपोर्ट करके यही बात बोल रहे हैं कि नहीं भाई ये होता है, हमारे बिहार में ऐसा होता है। तो भाई बिहार में ऐसा होता होगा, ये चीज़ें मैंने बहुत से लोगों से सुनी भी है और देखी भी है कि होता है। जैसे हमारे यहाँ पर तो लाल रंग का जो सिंदूर होता है वो सबसे शुभ होता है, कुछ लोग मेहरून भी यूज़ करते हैं, लेकिन लाल सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है, ठीक है। बट वहाँ पर ऐसा होता होगा तो भाई शादी को आप सिंदूर से जज ना करें, सिंदूर का यही है।
मुझे एक चीज़ इनकी अच्छी लगी भाई, शादी में कुछ फालतू तामझाम नहीं, जाए जाके मंदिर में छोटी सी शादी कर ली, अपना इधर से खुश उधर से खुश, और reel पे reel, reel पे reel, reel पे reel बना ली। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा तरीका है, कोई दिक्कत नहीं है। पैसे कमा रहे हैं तब, बट पैसे को वेस्ट बिल्कुल नहीं कर रहे हैं भैया, इधर उधर कहीं नहीं जाने दे रहे हैं, मेहनत की कमाई को अपने पास ही रख रहे हैं। ये सबसे अच्छी बात मुझे भैया की लगी। अब लोग इनको हेट दे, प्यार दे, कुछ भी दे, लेकिन बंदे ने मेहनत तो की है ना कंटेंट के लिए, शादी की है, फिर एक ऐसा पंडित बुक किया जो इतना भाई टॉलरेट कर सके कि भैया हर एक फेरे पे reel बना रहे हैं। भैया भाई सब इस जो पंडित होगा ना उसको सात तोपों की सलामी, भैया कैसे एडजस्ट किया है, हर एक मंत्र पे रुक रहा होगा, ओम भूर्भुवः स्वः चलो रुक जाओ, तत्सवितुर्वरेण्यम चलो रुक जाओ, भाई सब गजब है। और मतलब फैमिली वालों ने भी reel बनाने पे पूरा सपोर्ट किया, और भैया अपनी ही reel में गाना लगा रहे हैं, जमाई बेटा राजा मिला समथिंग लाइक that, टे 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 टे, तो वो चीज़ें भी बड़ी गजब लगी। मतलब मुझे ना इनका कंटेंट सीरियस से ज़्यादा फनी लग रहा है, मतलब शादी से ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि कोई कॉमेडी शो चल रहा है, बट फिर भी है। अब फ़िलहाल का बात यही है कि भैया की जो शादी है वो बिल्कुल रियल है, मज़ेदार है। हालांकि कुछ जो है लोकल लोकल कहते हैं, यूट्यूब न्यूज़ वाले भी ये बात कह रहे हैं, नहीं नहीं झूठी है, ये है वो है, नहीं नहीं वही झूठी नहीं है, ऐसा मत कहो, भैया ने मेहनत की है शादी के करने की, तुम ऐसा क्यों कह रहे हो किसी को। हाँ तो चलिए हम करते हैं वीडियो का एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हम तो ये कहेंगे कि भैया छापो आप कंटेंट पे कंटेंट, हम भी, हमें भी कंटेंट मिल रहा है आपके कंटेंट से, तो हमें क्यों बुरा लगेगा ना आपका कंटेंट। आप कंटेंट छापो, हम reaction छापेंगे और रोस्ट वाले रोस्ट छापेंगे, तो सबको काम मिल गया आपकी शादी से, देख लो कितना फ़ायदा हुआ है। तो हम करते हैं वीडियो को एंड, टाटा बाय बाय।